खबरे किनिया की सुप्रीम कोट ने बीते महीने हुए राश्ट्रोपती चुनावों के नतीजों को रद कर दिया है और साथ दिनों के भीतर फिर से चुनाव कराने का अदिश दिया है कोट का कहना है कि चुनावों में अनियमित्ताएं पाई गई है राश्पती उहरू केन्याठा ने कहा कि वो कोट के फैसले का संबाद करेंगे उधर के नियाठा के विरोथी और विपक्षी नेता राईला ओडिंगा ने चुनाव आयोग के अधिकारियों के इस्तीफे और उनके लिए सजा देने की मांग की है जज ने कहा कि चुनाव आयोग को समविधान के प्रावधानों के तहत कराने चाहिए थे जिसे कराने में आयोग नाकाम रहा है